हेलो मेंबर्स, देखो हम लोग यहाँ पे पार्ट वन में डिस्कस करने वाले कि सर कल आज जो निफ्टी ने ब्रेकआउट किया, ठीक है, वो क्या कंफर्म ब्रेकआउट था या फॉल्स ये पुल बैक था? Okay, pull back and breakout दोनों बोल सकते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा डेफिनेटली, ठीक है। लेकिन क्या ये फॉल्स था और कौन से इंट्राडे स्टॉक है जो हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं? एंड बाय एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, रिटेल इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस लूज हुआ है, ठीक है। ये चीजें हम लोग पार्ट टू में डिस्कस करेंगे, क्या हो सकता है, कितना और मार्केट में फॉल आ सकता है, ये सभी चीजें, ठीक है। चलिए मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहला पॉइंट, देखो भले आपको ऐसा लगे कि निफ्टी ने पुल बैक किया है, ठीक है, निफ्टी नीचे के लेवल से पुल बैक किया है, लेकिन अगर आप यहाँ पे मिड कैप्स देखोगे, मिड कैप्स की हालत बहुत ही गंभीर है, ठीक है। अगर आपको बेस्ट एग्जांपल अगर देखना है तो मैं आपको वापस ट्राइडेंट का एग्जांपल बताना चाहूंगा, जो स्टॉक आज भी 52 वीक लो लगा रहा है, ठीक है, आज यहाँ पे 52 वीक लो लगा रहा है, कंटिन्यूअसली फॉल्स। और ऐसे स्टॉक मार्केट में बहुत है, ठीक है, जो आज भी 52 वीक लो लगा रहे हैं। क्लियर। अब निफ्टी पुल बैक क्यों किया? क्योंकि माना जा रहा है कि dow jones में पुल बैक आ सकता है। अगर आप dow jones अभी देखोगे करंट टाइम पे रात के आठ बजे सवा आठ बजे वो पुल बैक कर रहे हैं, और इसकी वजह से निफ्टी ने बहुत अच्छा पुल बैक किया है, बैंक निफ्टी ने पुल बैक किया है। एंड मेंबर्स, मैंने आपको एक और चीज बताई थी, अगर आप हमारा टेलीग्राम देखते हैं कि बैंक निफ्टी यहाँ पे डबल बॉटम जैसा बना रहा है, ठीक है, तो चांसेस है रिवर्सल के, वो सेम चीजें आपको होती हुई दिखाई दी है। तो नेक्स्ट मंथ यानी कि जो मार्च मंथ है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो डेटा अपडेट होगा मार्च मंथ की, वो पॉजिटिव होते हुए दिखाई दे सकती है इसकी वजह से। ओके, अब पॉइंट क्या आ रहा है सर, कल ट्रेड कैसे करें? देखो हम लोगों ने आज बुल स्प्रेड लिया है निफ्टी बैंक के अंदर, ठीक है। बैंक निफ्टी देखो सी, अगर आज मार्केट को फॉल करना होता तो बैंक निफ्टी क्रैश हो जाता, वो बैंक निफ्टी सपोर्ट नहीं लेता। मिड कैप्स टूटे थे, निफ्टी टूटा था, मार्केट में बैंक निफ्टी आराम से टूट सकता था, आराम से तोड़ सकते थे, ठीक है, लेकिन बैंक निफ्टी टूटा नहीं, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन था। तो बैंक निफ्टी तो ऊपर गया, निफ्टी और मिड कैप्स को थोड़ा बहुत ऊपर खींचने की कोशिश की। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो, अ, बजट का लो है वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, रिवर्सल के संकेत है, और पिछला दो दिन का हाई भी ब्रेक किया है यहाँ पे बैंक निफ्टी ने, तो ये पॉजिटिव संकेत है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब कल चांसेस तो है गैप अप के, ठीक है। अगर आप यहाँ पे गैप अप देखने जाए तो थोड़ा सा गैप अप है, अगर स्टेबल ओपन होते तो मैं आपको बोलूंगा कि यहाँ पे मोमेंटम आ सकती है पॉजिटिव साइड पे, और कितनी आ सकती है तो कि, अ, फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास आ सकती है, ये five hundred, five hundred thirty तक जा सकता है मार्केट। तो उससे ऊपर मत देखना अभी के लिए, समझ रहे हो? देखो सी समझो बात को, ये आपको कैंडल दिखाई दे रहा, ठीक है, तीन दिन पहले की सी, यहाँ पे अराउंड ट्वेंटी सेकेंड फेब, ये एक रेजिस्टेंस तरह से काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो डबल बॉटम और ये यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, तो चालीस हजार पांच सौ पचास एक रेजिस्टेंस होगा, तो चालीस हजार पांच सौ से लेके चालीस हजार पांच सौ पचास एक रेजिस्टेंस होगा। तो मान लो गैप अप ओपन हो जाता है तो जल्दबाजी के अंदर कुछ मत करना, ठीक है। एंड अगर स्टेबल ओपन होता है तो क्वांटिटी कम रख के ट्रेड करना चालीस हज़ार पाँच सौ तक, यानी कि छोटी मूव ही हम लोग कंसिडर करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि मॉर्निंग में पाँच दस मिनट में मूव आ जाए, ठीक है, ऊपर की साइड, फिर वापस फॉल कर जाए, समझ पा रहे हो? ठीक है, तो ये हो जाती है कल बैंक निफ्टी निफ्टी की स्ट्रेटजी। ठीक है, तो गैप अप में आपको वेट करना है, फॉल आ, फॉल आ सकता है गैप अप में। गैप डाउन में अगर आप पूछो कि सर गैप डाउन में क्या हो सकता है, तो एक छोटी पॉज कैंडल बना सकते हैं, पॉजिटिव थोड़ा ट्रेंड रख के, एंड अगर स्टेबल ओपन होता है तो ऊपर जा सकता है। ठीक है, हल्का सा ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी मार्केट रखता है। ओके, एंड अगर आप देखोगे स्ट्रेंथ के साथ वॉल्यूम्स आ रहे हैं, ठीक है, बैंक निफ्टी में, तो थोड़ा ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी रखता है चालीस हजार पांच सौ पचास। ओके, मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि अगर आपको शॉर्ट करना है तो आप ये समझो कि चालीस हजार छह सौ का अगर टच कर लेता है तो चालीस हजार छह सौ पे शॉर्ट कर लेना। ठीक है, वहां पे कोई भी रेड कैंडल पांच मिनट की दिखाई दे और उसके बाद वो पांच मिनट की रेड कैंडल लो टूटे, ठीक है, जैसे कि देखो मान लो यहाँ पे चालीस हजार छह सौ यहाँ पे है, जैसे ही यहाँ पे एक रेड कैंडल दिखाई दी चालीस हजार छह सौ पे, उसके बाद ये रेड कैंडल का लो टूटे, ठीक है, यहाँ पे कैंडल है, इसने लो तोड़ा प्रीवियस कैंडल का, ठीक है, तो यहाँ पे शॉर्टिंग करना, ये कैंडल का हाई का स्टॉप लॉस होना चाहिए, बाकी आपके टारगेट होने चाहिए। ठीक है, और टारगेट कितने होने चाहिए, तो कि चालीस हजार पाँच सौ, चालीस हजार चार सौ पचास ऊपर के लेवल से शॉर्टिंग। ठीक है, ये हो जाती है स्ट्रेटजी। बैंक निफ्टी, माफ कीजिएगा, निफ्टी, निफ्टी अगर कंसीडर करने चाहिए तो निफ्टी ने काफी अच्छा टी पैटर्न बनाया है। ठीक है, मार्केट में एक रेजिस्टेंस है आज का हाई, आइए अगर आज का हाई तोड़ता है तो चालीस पाँच सौ तक जा सकता है, माफ कीजिएगा सत्रह पाँच सौ, ठीक है, सत्रह पाँच सौ और ऊपर एक रेजिस्टेंस है सत्रह छह सौ पे, तो अभी इतना जल्दी सत्रह छह सौ ब्रेक नहीं करेगा, कुछ भी हो जाए सत्रह छह सौ ब्रेक नहीं करेगा। ठीक है, ये एक बड़ा रेजिस्टेंस है, वहीं से ये ब्रेकडाउन होता हुआ दिखाई दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो निफ्टी में स्ट्रेंथ बहुत कम है, आज बैंक निफ्टी ऊपर गया है, तो निफ्टी में स्ट्रेंथ कब आएगी, सब सत्रह छह सौ ब्रेक करेगा, तब तक के लिए मार्केट में थोड़ी वीकनेस आपको बनी रह सकती है। ठीक है, तो क्वांटिटी निफ्टी में कम एंड बैंक निफ्टी में ट्रेड करना चाहते कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आपको लेवल्स के साथ बताया। ओके, अब आज का हाई क्रॉस करते हैं तो सत्रह पाँच सौ तक आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं, स्टॉप लॉस सत्रह चार सौ का। Okay, and gap up open हो जाता है, ठीक है, तो लेवल का वेट करना, क्योंकि लेवल के आसपास ही गैप अप ओपन होगा, एंड स्टेबल ओपन होगा तो भी लेवल का वेट करना, एंड गैप डाउन ओपन होगा, ठीक है, तो बाय बॉटम टेस्ट करने के बाद वापस जाएगा सत्रह तीन सौ। ठीक है, ये हो जाती है कल की स्ट्रेटजी। अब देखो फटाफट इंट्राडे स्टॉक डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, मार्केट में इंट्राडे स्टॉक सबसे पहला है मदरसन। सी मदरसन ने काफी अच्छा पैटर्न ब्रेकडाउन किया है, बहुत खतरनाक पैटर्न ब्रेकडाउन है।
77.70 ब्रेक करते ही स्टॉक में शॉर्ट किया जा सकता है एंड uh, 77 एंड 76.80 तक के टारगेट आ सकते हैं, तो स्टॉक को फोकस कीजिएगा। लेकिन लेवल का वेट, जब तक लेवल नहीं आए तब तक avoid. Okay, second stock bank of Baroda. देखो ये रिस्की ट्रेड है, अगर बैंक निफ्टी ऊपर जाता है तो बैंक ऑफ बड़ौदा छोटी सी मूव कर सकता है, one sixty, one sixty one तक मैक्सिमम जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा मूव की एक्सपेक्टेशन नहीं है, रिस्की स्टॉक है, तो अगर रिस्क टेकर है तो ही देखिएगा, बाकी अवॉइड कीजिएगा इस स्टॉक को, ठीक है। चांसेस है मोमेंटम के, लेकिन रिस्की बैठ है, क्लियर। तीसरा स्टॉक है पीवीआर, ये चांसेस है ब्रेकडाउन के। देखो इसने नियर बाई 52 वीक लो के आसपास पहुंच चुका है, आ, 2000 पे ये ट्रेड करा था जब बताया था कि स्टॉक में एग्जिट ही करना चाहिए। अब 1518 ब्रेक करते ही स्टॉक यहाँ पे 1500 तक जा सकता है, यानी कि 1 से डेढ़ परसेंट स्टॉक 52 वीक लो कल टेस्ट करने जा, जा सकता है, ठीक है, 1 से 2% तक की। लेकिन हम लोग 1500 के आसपास प्रॉफिट बुक करेंगे, अगर लेवल टूट के शॉर्ट करेंगे 1518 तो हम लोग शॉर्ट करेंगे। एंड चौथा स्टॉक हो चुका है यूपीएल। यूपीएल में भी एक ब्रेकडाउन जैसा ही है, ठीक है, लेकिन यूपीएल में 700 का सपोर्ट है तो क्वांटिटी कम रखना, ठीक है। 704 ब्रेक करेगा तो हम लोग ट्रेड करेंगे। आपका जो टारगेट होना चाहिए वो यहाँ पे 697 एंड 694 तक के टारगेट हो सकते हैं, ठीक है। अगर मार्केट फॉल किया तो शॉर्ट करना, वरना अवॉइड कर देना इस बंदे को, क्लियर। तो मैं, मैं होप आपको चार इंट्राडे स्टॉक समझ में आए, पसंद आए हैं। फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कीजिएगा, और हम लोग पार्ट 2 में डिस्कस करेंगे रिटेल इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस के बारे में। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।